Hello dosto, aap logo ka swagat karta हूँ मैं एक और वीडियो में, और मैं हूँ समीर और आप देख रहे हैं salon gyan YouTube channel. तो ये वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को Diwali की हार्दिक शुभकामनाएं, और इस Diwali आप लोग उन्नति करें और अच्छे काम करें ताकि आप ज़िंदगी में सफल हो पाएँ। तो आज का वीडियो हम ड्राई हेयर के ऊपर लेके आए कि बहुत सारे क्लाइंटों के जो बाल होते हैं वो बहुत फ्रीजी, ड्राई और अन अनमैनेजेबल होते हैं। तो अगर आपके बाल बहुत रूखे, बेजान हैं और उनमें शाइन नहीं है और आप लोग चाहते हैं कि अगर आप लोग कोई ट्रीटमेंट, केमिकल ट्रीटमेंट नहीं चाहते, तो आज का ट्रीटमेंट आप लोगों के लिए लेके आया हूँ। इस Diwali ये ट्रीटमेंट आप घर बैठे ही कर सकते हैं और इसमें किसी भी तरीके का केमिकल यूज़ नहीं होगा। तो चलिए अपने हेयर को कैसे Hydra treatment करते हैं, और इस ट्रीटमेंट का नाम है Hydra treatment, और ये ट्रीटमेंट कैसे किया जाता है पूरा प्रोसीजर आपको समझाऊंगा। तो चलिए चलते हैं बोर्ड पे। तो सबसे पहले ये जो सर्विस है आप घर बैठे ही कर सकते हैं, बहुत इजी सर्विस है। बोर्ड पे मैंने सब कुछ लिख रखा है ताकि आपका टाइम वेस्ट ज़्यादा ना हो। तो ये वीडियो हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो चलिए बोर्ड पे चलते हैं। तो सबसे पहले आप देखेंगे कि हम जो ट्रीटमेंट है वो है हाइड्रा हेयर ट्रीटमेंट। जिन लोगों के बाल फ्रीजी है, ड्राई है और बहुत सारा केमिकल करते हैं और बालों से ड्राई जो मॉइस्चर है वो ख़त्म हो चुका है, तो इस ट्रीटमेंट से आपके बालों में फिर से जान आ जाएगी। बल्कि आपके बाल अगर केमिकल से जल भी गए हैं तब भी ये हेयर ट्रीटमेंट काम कर सकता है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने बालों को अच्छे से वॉश कर लेना है और उनको ड्राई कर लेना है। ड्राई करने के बाद आप क्या करेंगे, इसमें वॉश हम दो बार करेंगे। तो एक बार वॉश करना है आपको, उसके बाद बालों को ड्राई कर लेना है और आपको ले लेना है पहला हॉट ऑयल। हॉट ऑयल से आप मसाज करेंगे, अच्छे से मसाज करना है, स्कैल्प से लेकर लेंथ तक अच्छे से बालों को मसाज करना है। 15 मिनट, 15 मिनट, तो आपको 15 मिनट मसाज करना है। आप चाहें तो ये बोर्ड पे भी देख सकते हैं, हॉट ऑयल से मसाज करना है 15 मिनट। 15 मिनट के बाद मसाज करने के बाद आप दूसरी, दूसरा स्टेप आपका ये रहेगा कि 10 मिनट स्टीम देना है। 10 मिनट आपको स्टीम देना है। स्टीम कैसे दे सकते हैं, अगर आप घर पे कर रहे हैं तो स्टीम कैसे देना है। वैसे ये अगर आप सैलून में हेयर ड्रेसर हैं तो आप स्टीम मशीन आता है उससे भी दे सकते हैं, लेकिन अगर आप घर पे हैं तो स्टीम कैसे देना, आपको हॉट टॉवल करके स्टीम देना है। उसके बाद देखेंगे आप, जब ये दो स्टेप आप कर लेंगे तो तीसरा स्टेप जो होगा, आप एक मिश्रण तैयार करेंगे।
आपको मिश्रण बनाना है और इसमें जो सामग्री होगी, जो भी सामान होगा वो मैं आपको लिखवा देता हूँ। तो पहला जो आपको लेना है वो लेना है केला, 3 से 6 according to your health, hair के अकॉर्डिंग आपको लेना है। और उसके बाद आप दूसरा जो लेना है वो है अंडा। अंडा आपको 2 ले लेना है कम से कम। उसके बाद ऑलिव ऑयल ले लेंगे आप 2 चम्मच, ऑलिव ऑयल 2 चम्मच। और उसके बाद आप ले लेंगे मेथी पाउडर। चौथा जो हमारा होगा वो होगा मेथी पाउडर, वो आपको 1 चम्मच ले लेना है। बोर्ड पे मैं स-, मैंने सारा मेंशन किया है, आप यहाँ से भी स्क्रीनशॉट लेके लिख सकते हैं। उसके बाद जब ये पूरा मिश्रण आपका तैयार हो जाएगा, उनको अच्छी तरीके से मिक्स, मिक्स कर लेना है। मिक्सी में या किसी भी चीज़ में अच्छे से मिक्स हो जाए। उसके बाद आपको अप्लाई करना है स्कैल्प से लेके हेयर लेंथ, यानी आप पूरे स्कैल्प से लेके हेयर लेंथ तक पे लगाएंगे। उसके बाद जब आप ये अप-, अप्लाई कर देंगे, आ, जो अप्लीकेशन करेंगे आप छोटे-छोटे सेक्शनों में करेंगे, स्कैल्प से लेके लेंथ तक। स्कैल्प और जो आपका थिकनेस होना चाहिए, जो आपका सेक्शन का थिकनेस होना चाहिए वो 1 सेंटीमीटर या 1.5 सेंटीमीटर के आसपास ही होना चाहिए। उसके बाद आपको शावर कैप से हेयर को कवर कर देना है 15 मिनट तक, 15 मिनट से आधे घंटा, यानी 15 मिनट से 30 मिनट तक, 15 से 30 मिनट तक आप हेयर को कवर करके रख सकते हैं शावर कैप में। उसके बाद आपको शैम्पू से वॉश कर रहे हैं, शैम्पू से वॉश करना है। शैम्पू से जो वॉश करेंगे ये प्यूरिफाइंग शैम्पू नहीं होना चाहिए, माइल्ड शैम्पू होना चाहिए। और माइल्ड शैम्पू करेंगे आप। शैम्पू करने के बाद जब शैम्पू अच्छे तरीके से कर लेंगे तो माइल्ड शैम्पू यूज़ करिए, हार्ड शैम्पू नहीं होना चाहिए। उसके बाद कंडीशनिंग भी करना है, कंडीशनिंग करना कंपलसरी है। उसके बाद लास्ट स्टेप जो आ जाता है, आप हेयर, हेयर को जो ड्राई करना है, अगर आप ब्लो ड्राई से करते हैं, अगर आप उसे नेचुरल सूखने देते हैं तो ज़्यादा बेटर है। अगर आप ड्राई से करते हैं तो आपको जो हीट है वो नॉर्मल पे रखना है या कोल्ड ड्राई करना है। उसके बाद जब आपके हेयर 100% ड्राई हो जाए, उसके बाद सीरम अप्लाई करना है हेयर में। तो आशा करता हूँ ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। एक बार दोबारा आपको समझा देता हूँ। सबसे पहले आपको हेड वॉश के बाद हॉट ऑयल से 15 मिनट मसाज करना है। उसके बाद दूसरा स्टेप में आपको 10 मिनट तक हेयर स्टीम करना है।
हेयर स्टीम आप मशीन से भी कर सकते हैं और टॉवल से भी कर सकते हैं। उसके बाद जो मिश्रण तैयार करना है उसमें केला तीन से चार लेंगे आप, अंडे दो लेंगे, ऑलिव ऑयल दो चम्मच, मेथी पाउडर आप एक चम्मच लेंगे और इनका मिश्रण तैयार करेंगे। मिश्रण तैयार करने के बाद आप अप्लाई करेंगे स्कैल्प से लेके हेयर लेंथ तक। उसके बाद आप अप्लीकेशन ख़त्म करने के बाद शावर कैप से बालों को कवर कर देंगे। कवर जो करेंगे पंद्रह से तीस मिनट तक रखेंगे। उसके बाद आप हेड वॉश करेंगे। हेड वॉश आपको माइल्ड शैम्पू से करना है, माइल्ड शैम्पू से करना है। उसके बाद कंडीशनिंग करनी है और उसके बाद हेयर को ड्राई करना है। हेयर जो आप ड्राई करेंगे, हेयर ड्राई आपको नॉर्मल हीट पे या तो कोल्ड ड्राई करना है, हंड्रेड परसेंट ड्राई करना है। और हंड्रेड परसेंट ड्राई करने के बाद आप हेयर पे सीरम अप्लाई कर सकते हैं। तो आपका हेयर जो हाइड्रा है, यहाँ पे हमारा Hydra treatment ख़त्म हो जाता है। और उसके बाद दो दिन तक बालों को अच्छे से ट्रीटमेंट करने के बाद दो दिन तक कोई भी हार्ड शैम्पू यूज़ नहीं करना है। तो इस बातों का भी ख्याल रखेंगे आप। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और पूरी दी जानकारी आप समझ पाए होंगे। तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ये ये जो प्रॉब्लम है ज़्यादातर लोगों तक पहुंच सके और उनका प्रॉब्लम सॉल्व हो सके। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद हो आया होगा। Thank you so much. जय हिंद।